So hello everyone, welcome back to another new video. आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है आप लोगों के लिए अगर आप लोग Pi Network पे माइन करते हो, क्योंकि इस वीडियो पे मैं आप लोगों को Pi Network के दो लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में बताने वाला हूँ। सबसे पहले हम लोग जानेंगे pi coin price prediction के बारे में, उसके बाद Pi Network के लॉन्च डेट के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप करे अंत तक जरूर देखना। चलिए आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को करते हैं स्टार्ट। और तो सबसे पहले बात करते हैं pi coin के प्राइस प्रेडिक्शन के बारे में। तो आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो, ये बेसिकली सीसीएन के तरफ से एक रिसेंट आर्टिकल आया है जहाँ पे pi coin के प्राइस के बारे में बताया गया है। इन्होंने coin codex, digital coin price और प्राइस प्रेडिक्शन डॉट नेट और वॉलेट इन्वेस्टर्स के प्राइस प्रेडिक्शन जो है यहाँ पे एक्सप्लेन किए हैं। तो हम लोग जान लेते हैं कि किसने pi का प्राइस कितना प्रेडिक्ट किया है। तो सबसे पहले बात करते हैं कॉइन कोडेक्स के बारे में। तो इन्होंने जो है शॉर्ट टर्म प्रेडिक्ट किए हैं और ये बताए हैं कि pi का प्राइस जो है 6 जुलाई तक इक्कीस डॉलर होने वाला है। इंडियन रुपीस में अगर इक्कीस डॉलर को कन्वर्ट करेंगे तो लगभग ये सत्रह सौ रुपीज़ होते हैं। अभी बात करते हैं डिजिटल कॉइन प्राइस के बारे में। तो इन्होंने जो है यहाँ पे 2032 तक pi coin का प्राइस प्रेडिक्ट किया है। तो जान लेते हैं कि कितना प्राइस इन्होंने जो है बताया है यहाँ पे। तो यहाँ पे बताया गया है कि इस साल pi coin का प्राइस जो है लगभग अड़तालीस डॉलर होने वाला है एंड नेक्स्ट ईयर जो है छप्पन डॉलर होगा, उसके बाद ईयर जो है यहाँ पे अठहत्तर डॉलर होने वाला है। एंड इसी तरीके से 2030 में जो है pi coin का प्राइस इन्होंने बताया दो सौ बयालीस डॉलर होने वाला है। और इसके साथ साथ अगर लॉन्ग टर्म प्रेडिक्शन के बारे में बताएं तो 2032 तक यहाँ पे जो है चार सौ सत्तावन डॉलर एक pi का प्राइस होने वाला है। इसमें कितना सच्चाई है ये आप लोग कुछ ही टाइम के अंदर इस वीडियो पे जानने वाले हो। अभी बात करते हैं प्राइस प्रेडिक्शन डॉट नेट का प्राइस प्रेडिक्ट के बारे में। तो यहाँ पे इन्होंने जो बताया है इस साल जो है pi का प्राइस उनतीस डॉलर होने वाला है। नेक्स्ट ईयर जो है यानी कि 2024 में pi coin का प्राइस जो है चौवालीस डॉलर होने वाला है। इसी तरीके से 2025 में जो है पैंसठ डॉलर और 2032 में यहाँ पे आठ सौ अट्ठानबे डॉलर एक pi coin का प्राइस होने वाला है। बात करते हैं लास्ट प्राइस प्रेडिक्शन के बारे में जो कि वॉलेट इन्वेस्टर के तरफ से इन्होंने यहाँ पे बताया है कि हाइपोथेटिकल करंट प्राइस जो है pi का वो है तेईस पॉइंट सत्तासी डॉलर, लेकिन नेक्स्ट ईयर की बात करें तो यहाँ पे लगभग दो डॉलर के आसपास जो है pi coin ट्रेड होने वाला है, ये वॉलेट इन्वेस्टर ने बताया है। तो अभी हम लोग बात करते हैं ये सभी प्राइस प्रेडिक्शन के बारे में, क्या ये सच है, क्या इतना ज़्यादा pi coin का प्राइस हो सकता है आने वाले टाइम पे या नहीं। तो देखिए यहाँ पे जितने भी pi coin का प्राइस प्रेडिक्शन किए गए हैं वो सभी जो है pi के अभी के आईओयू के प्राइस के अकॉर्डिंग किए गए हैं। अभी अगर pi coin के आईओयू प्राइस या फिर कॉइन मार्केट कैप पे pi coin का प्राइस आप लोग चेक करोगे तो लगभग पच्चीस डॉलर का आपको दिखेंगे। इसको अगर आप लोग इंडियन रुपीस पे कन्वर्ट करोगे तो ये लगभग दो हज़ार रुपया होता है, यानी कि एक pi coin का प्राइस जो है दो हज़ार रुपीस अभी के टाइम पे है। लेकिन जैसे कि आप लोग को पता है कॉइन मार्केट कैप में जो pi coin का प्राइस अभी शो हो रहा है ये pi का रियल प्राइस नहीं है, ये pi का आईओयू प्राइस है। इसका मतलब है जिस भी एक्सचेंज पे pi coin लिस्ट हुआ है सिर्फ आप उसी एक्सचेंज पे pi coin को ट्रेड कर सकते हो, यानी कि बाय सेल कर सकते हो। आप अपने वॉलेट से पाई को ट्रांसफ़र करके वो पर्टिकुलर एक्सचेंज पे पाई ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हो। और जब तक ओपन mainnet लॉन्च नहीं हो जाए तब तक आप अपने pi coin को जो है ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हो किसी भी एक्सचेंज पे। तो ओवरऑल जितने भी पाई के प्राइस प्रेडिक्शन के बारे में आप लोगों ने देखा, ये सभी हाइपोटिकल प्राइस के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे किए गए हैं, यानी कि पाई के आईओयू के प्राइस के अकॉर्डिंग किए गए हैं। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि pi coin का प्राइस इतना नहीं जा सकता है, डेफिनेटली जा सकता है, लेकिन इसके लिए टाइम लगेगा। ये एक लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है, अभी तक जो है चार साल हो चुके हैं, लेकिन आप लोगों ने देखा कि अभी तक ओपन mainnet भी लॉन्च नहीं हुआ है। तो आप लोग सोच सकते हो इनका कोर टीम का जो है क्या थिंकिंग है pi coin को लेकर के। इनिशियली जब pi coin लिस्ट होगा किसी भी एक्सचेंज पे या फिर ओपन mainnet लॉन्च होगा तो उतना ज़्यादा pi coin का प्राइस देखने को हमें नहीं मिलेगा, क्योंकि तब जो है मैक्सिमम लोग अपने pi coin को सेल आउट कर देंगे, क्योंकि वो जो है फ्री में माइन किए हैं pi coin को। लेकिन अगर थोड़ा लॉन्ग टर्म प्रेडिक्शन के बारे में बात करें तो pi coin का प्राइस जो है डेफिनेटली बहुत अच्छा खासा लेवल पर ऊपर जाने वाला है, जो हमने अभी के टाइम पे इमेजिन भी नहीं किया है। आपके अकॉर्डिंग क्या लगता है pi coin का प्राइस कितना होने वाला है अभी के टाइम पे या फिर 2025-26 तक, वो आप कमेंट पे जरूर बताना। ओके, तो गाइज अभी बात करते हैं Pi Network के लॉन्च डेट के बारे में। अभी के टाइम पे बहुत सारे जगह पे आप ये देख रहे होंगे कि 28 जून को जो है Pi Network का लॉन्चिंग होने वाला है। तो क्या ये पॉसिबल है या नहीं, पहले इसके बारे में बात करते हैं। तो देखिए 28 जून को जो है किसी भी हालत पे Pi Network का ओपन mainnet लॉन्च नहीं होने वाला है, क्योंकि कोर टीम ने पिछले अनाउंसमेंट में ये एक्सप्लेन किया है कि ओपन mainnet के लिए जो है दो गोल कंप्लीट करना जरूरी है। एक KYC और mainnet माइग्रेशन, यानी कि सभी का KYC और mainnet माइग्रेशन होगा, एंड दूसरा यहाँ पे यूटिलिटी क्रिएशन, मतलब यूटिलिटी अच्छे तरीके से क्रिएट होगा, इकोसिस्टम अच्छे तरीके से क्रिएट होगा, उसके बाद ही ओपन mainnet यहाँ पे लॉन्च होगा। और आप लोग को ये चीज़ के बारे में पता होगा, अभी के टाइम पे ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनका KYC complete नहीं हुए या फिर KYC रिजल्ट उनका पेंडिंग पे है। और साथ ही साथ अगर इकोसिस्टम के बारे में बात करें तो यहाँ पे अभी तक जो है टेस्ट नेट इकोसिस्टम लाइव हुआ है, मेन नेट इकोसिस्टम अभी तक लाइव नहीं हुआ है। तो ये दोनों चीज़ों के लिए हमें वेट करना पड़ेगा। जैसे ये दोनों चीज़ अच्छे तरीके से कंप्लीट होता है उसके बाद ही हमें जो है ओपन mainnet देखने को मिलेगा। और ओपन mainnet जल्द से जल्द लॉन्च करने के लिए हैकाथन जैसा प्रोजेक्ट को यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया जा रहा है। तो अभी रिसेंटली तो ओपन mainnet लॉन्च नहीं होगा, लेकिन मेरे ख्याल से जितना मैं प्रेडिक्ट कर पा रहा हूँ कि इसी साल के लास्ट तक या फिर 2024 के स्टार्टिंग पे जो है ओपन mainnet लॉन्च हो जाएगा। आपको क्या लगता है आप कमेंट पे जरूर बता सकते हो। तो गाइज आज के लिए इतना ही। I hope कि ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर हेल्पफुल लगता तो एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। ऑल्सो telegram channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, वहाँ से जाकर telegram channel भी ज्वाइन कर लेना। और Pi Network के बारे में और भी जानकारी अगर आपको चाहिए तो इसी चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन पे जाके Pi Network का प्लेलिस्ट आप लोग चेक कर सकते हो। ऑल्सो स्क्रीन पे भी आप लोगों को Pi Network का प्लेलिस्ट शो हो रहा है, वहाँ से जाके आप लोग वीडियो को देख सकते हो जिसका आपको ज़रूरत है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से बहुत जल्द नेक्स्ट और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।